खरीदा को इंग्लिश में क्या कहते हैं, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। खरीदना को इंग्लिश में बाय करना कहते हैं, बी यू वाई बाय, और बाय की सेकंड फॉर्म होती है बोट, यानी खरीदा को हम कहेंगे bought, B O U G H T bought. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि मैंने कल एक नया फ़ोन खरीदा, तो आप कह सकते हैं I bought a new phone yesterday, I bought a new phone yesterday. या अगर आप ये कहना चाहें कि उन्होंने उपनगरी में एक नया घर खरीदा या एक घर खरीदा, तो आप कह सकते हैं they bought a house in the suburbs, they bought a house in the suburbs. या अगर आप ये कहना चाहें कि क्या तुमने कॉन्सर्ट के लिए टिकट खरीद ली है, तो आप कह सकते हैं have you bought the tickets for the concert, have you bought the tickets for the concert.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।